नमस्कार दूस्तू दूस्तू आज जम बात करने बाले हैं अनंत मोल पोदे के फ़ाइदों के बारे में दूस्तू अनंत मोल बेहत पर सिदाउर चमतकारी चड़ी बोटियों में सेख हैं इस जड़ी बोटी को कृष्णन सारिवा के नाम से भी जाना जाता हैं वहीं अंग्रेजी में इस जड़ी बोटी को बले क्रीपर के नाम से भी जानते हैं बता दे कि यह जड़ी बोटी कई पोसक ततों से बरपूर हैं वहीं इसके फूल सुगंदित होने के साथ साथ हरे सफेद और बेंगरी रंके पाए जा सकते हैं ध्यान दे कि अनंत मोल, खुजली, बुखार, डाइबिटीज, उल्टी जैसी कई समस्याव से रहा दिलाने में उप्योगी हैं बता दे कि आयूर्वेद में इस ओस्दी के पत्ते जड़ और चाल तीनों का उप्योग किया जा सकता हैं दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे अनंत मोल के उप्योग से सेहत को क्या-क्या फ्वाइदे होते हैं साथ इसके नुपसान के बारे में भी जानेंगे नमबर एक अपच की समस्या को करे दूर दोस्तो अपज की समस्या को दूर करने में अनंत मोल आपके बेहत कामा सकता है ऐसे में आप इसके जड़ के चुरन में सारिवा का चुरन मिलाएं और इसका सेवन करें ऐसा करने से न केवल अफच की समस्या दूर हो सकती है बलकि पेट की कई समस्याओं से राहत मिल सकती है नमबर दो गले की समस्याओं से दिलाए राहत दोस्तो अक्सर लोग गले की कई समस्याओं से परेशान रहते हैं ऐसे में यह लोग अनन्त मूल से अपनी समस को ठीक कर सकते हैं परभावित लोग अपने गले पर अनन्त मूल पंचांग चुरन से बने लेप को लगाएं ऐसा करने से न केवल गले को ठीक किया जा सकता हैं बलकि कंट की सूजन से भी राहत मिल सकती हैं हाला कि इसका परियोग करने से पहले एक्सपर्ट की सलाज जरू लें नमबर तीन पत्री की बिमारी में लाबदायक दोस्तों गलत खान पान के कारण या जीवन में थोड़ी सी लापरवाही के कारण व्यक्ति पत्री जैसी समस्षा का सिकार हो सकता है इस दर्दनाक बिमारी से बचने के लिए आप अनंत मूल का उपयोग कर सकते हैं अनंत मूल की जड का चूरन और दूख का सेवन इस समस्षा से राहत दिलाने में उपयोगी है नमबर चार बवर सीर से करे इलाज दोस्तो बवासीर से लड़ने में भी अनंत मूल आपके कामा सकता है अनंत मूल की जड़ से बना चूरन आप दही या चाज के साथ सेवन करें ऐसा करने से बवासीर में लाब मिल सकता है हाला कि इसका उप्योग करने से पहले एक बार एक्सपर्ट की सलाद जरूर लें नमबर पांच भूग को बढ़ाए दोस्तो भूग को बढ़ाने के लिए अनंत मूल आपकी मदद कर सकता है बता दे कि अनंत मूल की जड़ का चूरन का सेवन किया जाए तो यह न केवल भूक में सुधार लाता है बलकि सरीर के विकास में भी उप्योगी है हाला कि हम आपको सलाद देंगे कि इसे अपने डाइट में जोडने से पहले एक बार एक्सपर्ट की सलाद जरू लें दोस्तो आईए जानते हैं अनंत मूल के नुकसान के बारे में दोस्तो बता दे कि किसी भी चीज की अती सेहत के लिए नुकसान दे हो सकती है ऐसा ही कुछ अनंत मूल के साथ भी है अगर इससे बना काड़ा या इसके पतों का सेवन अधिक मात्रा में किया जाए तो यह सरीर में एलर्जी की समसा को पैदा कर सकता है इससे अलग सरीर में खुजली या उल्टी जैसी समसा भी इसके अधिक्ता से देखी जा सकती है दोस्तों अनंत मूल जड़ी बूटी सेहत के लिए बेहद फायदेमंद है लेकिन इसकी अधिक्ता सेहत के लिए नुकसान दे भी हो सकती है ऐसे में आयुर्वेदा चारिये से इसकी स्रीमित मात्रा का ग्यान ले उसके बाद इसे अपनी डाइट में सामिल करें यदि आप किसी गंभीर बिमारी से ग्रस्त है या कोई स्पेसल डाइट फोलो कर रही है तो अनंत मूल के उप्योग करने से पहले एक बार एक्सपर्ट की राये जरूर ले